आप सभी को नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे और आप सबका दीपावली का त्यौहार बहुत ही बेहतर ढंग से, सही ढंग से संपन्न हुआ होगा। ठीक है, तो चलिए आज हम मुद्दे की बात करते हैं और सितंबर माह के करंट अफेयर्स का हम अध्ययन कर रहे थे और इस अध्ययन के क्रम में आज दूसरी वीडियो हम देखने वाले हैं और कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं आज की जो आपकी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है, तो निश्चित रूप से आपको नोट डाउन करना चाहिए, आपको कवर करना चाहिए। तो चलिए चर्चा को प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न है, 27 से 28 अगस्त 2020 के मध्य world to world Urdu webinar का आयोजन कहाँ पे किया गया? बोला जा रहा है वर्ल्ड उर्दू वेबिनार का आयोजन कहाँ पर किया गया था? नागपुर, नई दिल्ली, कोलकाता या रांची? इनमें से किस शहर में वर्ल्ड उर्दू वेबिनार का आयोजन किया गया था? 10 सेकंड का समय है आपके पास, 10 सेकंड में आप जवाब बताएं, उसके बाद मैं आपको जवाब देता हूं। चलें चले जवाब बताएं, इसका जवाब क्या होगा? आयोजन कहाँ पर हुआ था? और आपको थीम बता दें, इसका थीम यदि आप नोट करना चाहते हैं तो नोट कर सकते हैं। इसकी थीम है इस बार की responsibilities of Urdu writers in the age of electronics and social media. ये इस बार की थीम थी वर्ल्ड उर्दू वेबिनार की, आपको पता होनी चाहिए। इसका आयोजन हुआ था नई दिल्ली में, ठीक है, नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया था। और नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया था, किसके द्वारा किया गया था ये भी आपको पता होना चाहिए। तो राष्ट्रीय उर्दू भाषा विकास परिषद है, क्या है? राष्ट्रीय उर्दू भाषा विकास परिषद, जिसके द्वारा इसका आयोजन किया गया था। तो ये आपको पता होना चाहिए। दूसरी सबसे बड़ी बात कि इसका उद्घाटन किसने किया, तो इसका उद्घाटन किया था रमेश पोखरियाल निशंक ने। रमेश पोखरियाल निशंक ने। और आप जानते हैं कि हमारे शिक्षा मंत्री हैं रमेश पोखरियाल निशंक, इन्हीं के द्वारा ये उद्घाटन किया गया था, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक, चलें आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं क्या है। महत्वपूर्ण प्रश्न है क्योंकि एसएससी बैंकिंग रेलवे के लिए तो महत्वपूर्ण है ही। बोला जा रहा है 19 अगस्त 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने केंद्र सरकार की नौकरियों के लिए भर्ती प्रक्रिया में सुधार लाने के लिए राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी एनआरए के गठन को मंजूरी दी। इससे संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एनआरए केवल एसएससी के लिए पहले स्तर पर उम्मीदवारों की स्क्रीनिंग करने के लिए सामान्य योग्यता परीक्षा है। दूसरा, सीईटी में प्राप्त स्कोर परिणाम घोषित होने की तिथि से तीन वर्षों के लिए वैध होंगे। तीसरा, उम्मीदवारों द्वारा सीईटी में भाग लेने के लिए अवसरों की संख्या पर कोई सीमा नहीं होगी। इनमें से कौन से कथन सही हैं ये आपको बताने हैं। तो चलिए बताएं, इनमें से कौन से कथन सही हैं। क्या आप जानते हैं कि एनआरए ए जो है केवल एसएससी के लिए है। यहाँ पे एक वर्ड लिखा, केवल एसएससी के लिए, ये गलत है क्योंकि जब बात करते हैं एनआरए के तो आप जानते हैं कि इसमें बात किया गया था कि इसमें रेलवे बोर्ड के सदस्य होंगे, रेलवे मंत्रालय से जुड़े हुए, वित्त मंत्रालय से जुड़े हुए सदस्य होंगे, बैंकिंग से जुड़े हुए सदस्य होंगे, एसएससी से जुड़े हुए सदस्य होंगे। मतलब कि यह आयोग जो बना है वो सिर्फ और सिर्फ एसएससी की परीक्षा नहीं कराएगा, बल्कि आरआरबी, एनटीपीसी हो गया, आईटीबीपी हो गया, इन सब की परीक्षा कराया जाए, आईबीपीएस जो बैंकिंग एग्जाम होता है, इन सब की परीक्षा कराएगा। तो इसका पहला वाला जो आपका विकल्प दिया है, पहला वाला हो जाता है गलत, क्योंकि इसमें बात क्या की गई है, इसमें बोला गया है कि क्या, क्या यह केवल एसएससी की कराएगा, तो नहीं, सिर्फ और सिर्फ एसएससी की नहीं कराएगा। और जैसे ही पहला गलत हुआ, आप अपने उत्तर को देखें तो ये वाला उत्तर गलत हो गया क्योंकि इसमें बोला गया है कि एक और ती दो, और एक उत्तर आपका सी वाला गलत हो गया क्योंकि इसमें बोला गया है एक और तीन। अब आपके पास है उपयुक्त तो सभी हो ही नहीं सकता क्योंकि ये गलत हो गया, तो आंख मूंद कर आप टिक कर सकते हैं केवल दो और तीन। दो क्या था कि भाई परिणाम घोषित होने के तीन वर्षों के लिए वैध होंगे, एकदम सत्य है, कोई डाउट नहीं है इसमें। दूसरा, अवसरों की संख्या पर कोई सीमा नहीं है, कोई प्रतिबंध नहीं है, ये भी सत्य है। तो दो और तीन सही है, ए विकल्प आपका सही उत्तर है। ठीक है, चलें। भारत सरकार द्वारा शुरू की गए ई पोर्टल स्वास्थ्य के संबंध में, इसके बारे में मैंने एक दिन आपको बताया भी है। ई पोर्टल स्वास्थ्य के संबंध में निम्नलिखित तथ्यों पर विचार कीजिए। ई पोर्टल के माध्यम से भारत की जनजातीय आबादी को स्वास्थ्य और पोषण संबंधी जानकारी प्राप्त होगी। दूसरा, इस पोर्टल का उद्घाटन केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा द्वारा किया गया है। तीसरा, भारत में सार्वजनिक स्वास्थ्य मानकों की दृष्टि से जनजातीय और गैर जनजातीय आबादी के बीच विषमता है। इनमें से कौन से सही हैं आपको बताने हैं। आज जो प्रश्न आप देखने वाले हैं पूरे एक सप्ताह तक लगातार जो रिवीजन होगा इसी तरह से होगा, जिसमें आपके राज्य विशेष के जो छात्र हैं उनका भी चीज़ें बेहतर हो जाएं और जो वन एक दिवसीय परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनकी भी चीज़ें बेहतर हो जाएं। चलें बताएं, दस सेकंड का समय है, प्रत्येक कथन को आपको पढ़ना है और इस तरह के पढ़ने की आदत डालें, चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि आने वाले समय में जो प्रश्नों के पूछे जाने की प्रवृत्ति है वो कथन वाइज हो रही है और इसमें परिवर्तन अवश्य देखने को मिलेगा। तो पुरानी लीक से हटकर अपनी तैयारी को धार दीजिए जिससे चीज़ें बेहतर रहें। चले बताएं इनमें से कौन सा सही होगा। सबसे पहली बात, पहला इसमें बोला गया है कि इस पोर्टल के माध्यम से भारत की जनजातीय आबादी के स्वास्थ्य और पोषण संबंधी जानकारी प्राप्त होगी, सत्य है। दूसरा कथन है, इस पोर्टल का उद्घाटन केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा द्वारा किया गया, ये भी सत्य है। मैंने आपको बताया था एक दिन कि भाई स्वास्थ्य नामक पोर्टल किसके द्वारा, दो दिन पहले ही मैंने इसकी चर्चा किया था कि किस मंत्रालय द्वारा जारी किया गया, तो वहां पे मैंने आपको बताया था केंद्रीय जनजातीय मंत्रालय द्वारा, जनजातीय मामलों के मंत्रालय द्वारा, जिसके मंत्री हैं अर्जुन मुंडा। और मैंने यह भी बताया था साथ साथ कि अर्जुन मुंडा जो हैं भारतीय तीरंदाजी संघ के प्रमुख भी हैं, ये भी मैंने आपको बताया था।
तो शायद आपको याद आ गया हो, तो दूसरा भी आपका सत्य है। तीसरा कह रहा है भारत में सार्वजनिक स्वास्थ्य मानकों की दृष्टि से जनजातीय और गैर जनजातीय आबादी के बीच विषमता है। जी हाँ, सत्य है। जहाँ भी जनजातीय आबादी रहती है, जिन क्षेत्रों में आप देखते होंगे कि वहाँ भी स्वास्थ्य सेवाओं की पहुँच उतनी अच्छी नहीं है जैसा कि आम जनमानस के लिए है। तो इसमें तीनों उत्तर सही है, मतलब उपयुक्त सभी इसका सही उत्तर है। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ जो आपको पता होना चाहिए। जैसे बात हो रही है जनजातियों की, जनजातियों की बात हो रही है तो फेसबुक ने एक इनिशिएटिव चलाया था जिसका नाम था goal. Goal initiative, G O A L था, गोल इनिशिएटिव चलाया था फेसबुक ने। और गोल इनिशिएटिव जो था इसका उद्देश्य क्या था ये भी आपको पता होना चाहिए। गोल इनिशिएटिव था कि जो जनजातीय युवा हैं उनको भविष्य के नेतृत्वकर्ता के रूप में तैयार करना, ये फेसबुक का उद्देश्य था। और गोल इनिशिएटिव फेसबुक ने चलाया था जनजातीय युवाओं के लिए, ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है, चलें आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संबोधन से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या कहा था ये आपको ध्यान देना है। कब कहा था? लाल किले की बात हो रही है, स्वतंत्रता दिवस। आप जानते हैं कि स्वतंत्रता दिवस का जो संबोधन होता है वो लाल किले से होता है। तो इसमें से क्या बात बोला था प्रधानमंत्री जी ने? एक हज़ार दिन के अंदर देश के छः लाख से अधिक गाँव में ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क का कार्य पूरा किया जाएगा। दूसरा, नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन का शुभारंभ किया गया इस दौरान। तो इनमें से कौन सा सही है जो चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर कहा गया है, ये आपको बताना है। चले, और आप जानते हैं कि इस यदि हम बात करें चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की, तो भारतीय प्रधानमंत्री ने सातवीं बार, नरेंद्र मोदी ने लगातार सातवीं बार ये संबोधन किया है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है, चले बताएं कि इनमें से कौन से सही हैं, ये आपको बताना है। दस सेकंड का समय है आपके पास। क्या बोला था भारतीय प्रधानमंत्री ने? क्योंकि आप जानते हैं कि चाहे स्वतंत्रता दिवस हो, गणतंत्र दिवस हो, जो संबोधन होता है भारतीय प्रधानमंत्री का वो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। चलें जवाब दीजिएगा। इसका सही उत्तर है एक और दो दोनों। इनमें से दोनों बात भारतीय प्रधानमंत्री ने किया था, चाहे गांव को ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क से जोड़ने की बात हो, चाहे आप बात हो नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन की, दोनों शुरुआत यहाँ से की गई थी, दोनों संबोधन में बात की गई थी। इसके साथ साथ इन्होंने बात किया था डॉल्फिन संरक्षण की भी बात किया था, भारतीय प्रधानमंत्री ने इस दौरान डॉल्फिन संरक्षण की भी बात किया था। और जैसे ही बात डॉल्फिन संरक्षण की आती है, तुरंत आपको पता होना चाहिए भारत में एक झील है चिल्का, जहां पे आपको इरावदी डॉल्फिन देखने को मिलेगी। भारत में एक नदी है ब्यास, जहां पे आपको सिंधु नदी डॉल्फिन देखने को मिलेगी। और ये जो सिंधु नदी डॉल्फिन है, इसको गंग पंजाब राज्य सरकार ने अपना जलीय जीव घोषित किया है। यदि हम बात करें डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहाँ पे स्थापित किया गया है, तो पटना में स्थापित किया गया है, ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है, चले आगे बढ़ते हैं। हाल ही में सत्रहवीं आसियान भारत आर्थिक मंत्री परामर्श बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कब आयोजित हुई? अभी आपने देखा था आसियान देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक, अभी आपने देखा था। और अब आप यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि आर्थिक मंत्रियों की परामर्श बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कब आयोजित हुई थी, वो आपको बताना है। चले बताएं कब आयोजित हुई थी, ये आपको बताना है। चार विकल्प हैं, 28 अगस्त, 29 अगस्त, 30 अगस्त या 25 अगस्त। इनमें से कौन सा सही है वो आपको बताना है। चलें बताएं, 10 सेकंड का समय है आपके पास। चलें जवाब दीजिएगा। यह आयोजन हुआ था 29 अगस्त को। 29 अगस्त को आयोजन हुआ था। और कल भी आपने आसियान के बारे में पढ़ा था, तो आसियान के बारे में आज कुछ जानकारी देख लेते हैं। सबसे पहले आसियान की जब बात करते हैं तो इसका फुल फॉर्म क्या है वो आपको पता होना चाहिए। Association of South East ASEAN nation इसका फुल फॉर्म है। यदि हम बात करें इसका मुख्यालय कहाँ पे है, तो आपको देखने को मिलेगा इसका मुख्यालय जकार्ता में। जकार्ता कहाँ पे है? इंडोनेशिया में है। ठीक है, ठीक है। और यदि हम बात करें जकार्ता की, तो आप जानते हैं जकार्ता इंडोनेशिया की यदि हम बात करें तो द्वीपों पर फैला हुआ देश है, द्वीपीय देश कहा जाता है। तो जकार्ता जो राजधानी शहर है ये किस द्वीप पर स्थित है ये आपको पता होना चाहिए। तो ये आपका है जावा द्वीप पर। किस पर है? जावा द्वीप पर आपको देखने को मिलेगा जकार्ता, ये भी आपको पता होना चाहिए। मौजूदा समय में इंडोनेशिया अपनी राजधानी को ईस्ट कालीमंतन शिफ्ट कर रहा है, ईस्ट कालीमंतन शिफ्ट कर रहा है, जो कि बोर्नियो द्वीप पर है। ठीक है, जकार्ता के डूबने का खतरा उत्पन्न हो गया है आगामी समय में, आगामी वर्षों में जिस तरह से समुद्र का जल स्तर बढ़ रहा है, तो उसको देखते हुए इन्होंने राजधानी को परिवर्तित करने की बात की है और ईस्ट कालीमंतन ले जा रहे हैं जो बोर्नियो द्वीप पर स्थित है, ये आपको पता होना चाहिए। और इसमें हमारे जो व्यापार मंत्री हैं, कौन है हमारे व्यापार मंत्री? पीयूष गोयल हमारे वाणिज्य एवं उद्योग और रेल राज्य मंत्री हैं, इन्होंने इसमें प्रतिभाग किया था।
चलें बताएँ। अगस्त 2020 में चुनौती नेक्स्ट जनरेशन स्टार्टअप चैलेंज प्रतियोगिता की शुरुआत की गई। इस संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। किसकी बात हो रही है? चुनौती नेक्स्ट जनरेशन स्टार्टअप चैलेंज प्रतियोगिता की बात हो रही है और इसके संबंध में क्या चीज़ें सही हैं, क्या गलत हैं, वो आपको बताना है। कहा जा रहा है कि इस प्रतियोगिता का शुभारंभ भारतीय प्रधानमंत्री ने किया। दूसरा कह रहा है कि इस कार्यक्रम का उद्देश्य कुछ चुने हुए सेक्टर में काम कर रहे लगभग 300 स्टार्टअप की पहचान करना है। तीसरा, इसके तहत चिन्हित किए गए स्टार्टअप को 25 लाख रुपए की शुरुआती फंड एवं अन्य सुविधाएँ प्रदान की जाएँगी। तो आपको बताना है चुनौती नेक्स्ट जनरेशन स्टार्टअप जो चैलेंज प्रतियोगिता है उसमें से उससे संदर्भित कौन से कथन आपके सत्य हैं, ये आपको बताना है। चलो बताएँ। और आपको बता दें कि ये जो प्रतियोगिता है इसका उद्देश्य था कि जो हमारे टीयर टू के शहर हैं वहाँ पे किस प्रकार से सॉफ्टवेयर उत्पादों को, किस प्रकार से सॉफ्टवेयर उत्पादों से जुड़े हुए जो स्टार्टअप हैं उनको बढ़ावा दिया जाए। चलें बताएँ, चुनौती नेक्स्ट जनरेशन स्टार्टअप प्रतियोगिता के संबंध में कौन सा सही है? दस सेकंड का समय है, आपको अपना जवाब देना है। चलें जवाब दीजिएगा। आपको बता दें इसका जो सही उत्तर है, जो सही उत्तर है वो आपका है दो और तीन। ठीक है, दो और तीन। कौन सा गलत, सॉरी इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन से कथन गलत हैं। गलत कथन पूछा गया है तो इसका सिर्फ पहला कथन गलत है, क्योंकि जो इसका शुभारंभ किया गया था वो केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रसारण मंत्री हमारे हैं श्री रविशंकर प्रसाद, उनके द्वारा इसका शुभारंभ किया गया था। तो जो पहला कथन है वो आपका गलत है, बाकी के दोनों कथन जो है सत्य है। ठीक है, चल। अगस्त 2020 में संस्कृति मंत्रालय द्वारा भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के कितने नए सर्किलों की घोषणा की गई? और इसकी चर्चा हमने पूर्व में भी किया है दो दिन पहले, तो बताएँ कितने सर्किलों की घोषणा की गई है? अभी हाल ही में संस्कृति मंत्रालय द्वारा भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के लिए कितने नए सर्किलों की घोषणा की गई है? आठ, पाँच, छः या सात? और आपको बता दें कि पहले हमारे यहाँ 29 सर्किल थे, अब हो गए हैं 36, जिसका मतलब होता है कि सात नए सर्किल बने हैं। अब सात कौन से नए बने हैं, मैंने आपको एक दिन नोट कराया था, ये आज फिर से आप नोट कर सकते हैं। पहला है त्रिची तमिलनाडु, दूसरा है रायगंज पश्चिम बंगाल, तीसरा है राजकोट गुजरात, चौथा है जबलपुर मध्य प्रदेश, और उत्तर प्रदेश से संबंधित दो हैं झांसी और मेरठ, और लास्ट है आपका हम्पी कर्नाटक। तो सात नए सर्किल बने हैं, ये सातों के सातों आपको पता होने चाहिए। और यहाँ पे बात हो रही है संस्कृति मंत्रालय की, तो आपको ये भी पता होना चाहिए हमारे केंद्रीय संस्कृति मंत्री कौन है, तो प्रहलाद पटेल हमारे संस्कृति मंत्री हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है, चलें <clears throat> आगे बढ़ते हैं। अगला है, भारत वियतनाम संयुक्त आयोग की सत्रहवीं बैठक कब संपन्न हुई? बताएं। भारत वियतनाम की जो संयुक्त बैठक थी, सत्रहवीं संयुक्त बैठक, ये कब संपन्न हुई? <clears throat> सॉरी, बताएं, जवाब दीजिएगा, कब संपन्न हुई है ये आपको बताना है। समय है आपके पास पर्याप्त, आप जवाब दीजिए। चलें, जवाब दीजिएगा, कब संपन्न हुई ये आपको बताना है, कब संपन्न हुई। चलें चले इसका उत्तर देख लेते हैं। सबसे पहली बात आपको बताया भी गया, अभी तक तीन आयोगों की बात आपने कर लिया था। आसियान से संबंधित बैठक हमने देख लिया था, दो अन्य बैठकों के बारे में हमने देखा था। यहाँ पे बात हो रही भारत वियतनाम संयुक्त आयोग की सत्रहवीं बैठक कब संपन्न हुई, तो इसका उत्तर है आपका बी विकल्प, इसका सही उत्तर है। ठीक है, अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा देश दुनिया का पहला देश होगा जो अपने यहाँ वित्तीय क्षेत्र को जलवायु परिवर्तन पर रिपोर्ट उपलब्ध कराने की अनिवार्यता रखेगा? कौन सा देश ऐसा है जिसने यह अनिवार्य कर दिया गया, अनिवार्य कर दिया है कि उसके यहाँ जो भी फाइनेंशियल सेक्टर होगा, वित्तीय क्षेत्र होगा, वो जलवायु परिवर्तन पर रिपोर्ट अवश्य उपस्थित कराएगा, उपलब्ध कराएगा, अन्यथा प्रतिबंधित कर दिया जाएगा। बताएं, अनिवार्य जलवायु संबंधी वित्तीय प्रकटीकरण शासन को पेशकश करने वाला पहला देश कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, जर्मनी या भारत? ये महत्वपूर्ण प्रश्न है क्योंकि अभी तक किसी भी देश ने इस तरह के कदम नहीं उठाए थे, तो पहला देश है जिसने उठाया है, तो आपको पता होना चाहिए। चार विकल्प आपके सामने हैं और आपको अपने सही उत्तर का चुनाव करना है। चलें, सही उत्तर का चुनाव करें, इनमें से कौन सा सही है? इसका सही उत्तर है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड ने यह करके दिखा दिया है या घोषणा किया है कि अनिवार्य जलवायु संबंधी वित्तीय प्रकटीकरण शासन को पेश करना ही पड़ेगा, जो भी वित्तीय सेक्टर होंगे, जो भी वित्तीय क्षेत्र होंगे। तो न्यूजीलैंड सही उत्तर है। और जैसे ही बात न्यूजीलैंड की आती है, आप जानते हैं न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है? न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है, कोई बताएगा? चलें, कोई बताएगा राजधानी क्या है? वेलिंगटन।
और इसमें दो चीज़ें और आपको पता होना चाहिए। न्यूजीलैंड आप जानते हैं दो द्वीपों पर विस्तारित है, एक का नाम है उत्तरी द्वीप और एक का नाम है दक्षिणी द्वीप। दो द्वीपों पर विस्तारित देश है और ये जो दोनों देश हैं इनको अलग करने वाली, जो ये देश हैं, जो दोनों द्वीप हैं न्यूजीलैंड देश के, चाहे उत्तरी द्वीप हो गया या दक्षिणी द्वीप हो गया, इनको अलग करने वाली एक जल संधि है, भूगोल में मैंने बढ़ा, बढ़ाया है आपको, उसका नाम है कुक जल संधि। तो याद रखिएगा, कुक जल संधि के माध्यम से न्यूजीलैंड के उत्तरी द्वीप और दक्षिणी द्वीप अलग होते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ का एक शहर है ऑकलैंड। ऑकलैंड यहाँ का सबसे बड़ा शहर है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो कुक जल संधि, ऑकलैंड, ये दो जानकारी आपको होनी चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सितंबर 2020 में इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट ने Singapore university for technology and design के सहयोग से स्मार्ट सिटी इंडेक्स जारी किया था। स्मार्ट सिटी, यहाँ से बात किसकी हो रही है अब? <clears throat> स्मार्ट सिटी इंडेक्स की बात हो रही है और बोला जा रहा है कि स्मार्ट सिटी इंडेक्स से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो कौन से कथन हैं? इस इंडेक्स में कुल 109 शहरों का सर्वेक्षण किया गया। इस इंडेक्स में ज्यूरिख को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ। तीसरा, हैदराबाद, हैदराबाद है ये, हैदराबाद भारतीय शहरों में शीर्ष स्थान पर रहा, जिसे पचासवें स्थान पर रखा गया। अब आपको बताना है कि इनमें से स्मार्ट सिटी इंडेक्स के अंतर्गत कौन से कथन सत्य हैं, बताएँ, बताएँ इनमें से कौन से सत्य हैं वो आपको बताना है। चलें, 10 सेकंड का समय है आपके पास, बताएँ। महत्वपूर्ण है, नोट कर लीजिएगा। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? स्मार्ट सिटी इंडेक्स की बात हो रही है, तो याद कर लीजिएगा स्मार्ट सिटी, जैसे आप बहुत सारे इंडेक्स नोट किए हैं तो उसी के तहत आप नोट करेंगे स्मार्ट सिटी इंडेक्स। और वैश्विक स्तर पर पहला स्थान कौन सा रखता है, भारत का कौन सा राज्य है, भारत का कौन सा शहर है जो इसमें जगह बना पाया है, उसको भी आप वहीं पे नोट डाउन करेंगे, क्योंकि आप जानते हैं इंडेक्स से संबंधित प्रश्न आपकी परीक्षाओं में एक से दो देखने को मिल जाते हैं। चलें बताएं। सबसे पहली बात, यदि हम बात करें इस इंडेक्स की तो 109 शहरों का सर्वेक्षण किया गया, सत्य है। दूसरा कह रहा है कि इस इंडेक्स में ज्यूरिख को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ, ये गलत है, क्योंकि इसमें जो शीर्ष स्थान मिला है वो मिला है सिंगापुर को। सिंगापुर शहर को पहला स्थान मिला है, ये आपको पता होना चाहिए। तीसरा कह रहा है कि इसमें हैदराबाद भारतीय शहरों में शीर्ष स्थान पर रहा, सत्य है, हैदराबाद को इसमें प्रथम स्थान प्राप्त हुआ भारतीय शहरों में, ये आपको जानकारी होनी चाहिए। ओवरऑल इसका स्थान क्या था, पचासीवां स्थान था। तो कभी भी आपसे पूछा जाए परीक्षा में कि स्मार्ट सिटी इंडेक्स में भारत का प्रथम स्मार्ट सिटी इंडेक्स में जगह बनाने वाला भारत का प्रथम शहर कौन सा है या टॉप पर कौन था? हैदराबाद था। यदि पूछ लिया जाए कि स्मार्ट सिटी इंडेक्स 2020 में पचासीवें स्थान पर भारत का कौन सा शहर रहा, तो उत्तर आपका होगा हैदराबाद। तो इसका सही उत्तर क्या हो गया? एक और तीन, दो गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि इसमें सिंगापुर शहर जो है वो शीर्ष स्थान पर था। चलें, 26 अगस्त 2020 को आयोजित जिबूती आचार संहिता या जेद्दा संशोधन की उच्च स्तरीय बैठक के बाद भारत प्रेक्षक के रूप में जिबूती आचार संहिता या जेद्दा संशोधन में शामिल हो गया है। मतलब कहा जा रहा है कि एक संगठन है जेद्दा संगठन या जिबूती आचार संहिता या जेद्दा संशोधन संगठन, जिसमें भारत अब पर्यवेक्षक के रूप में, प्रेक्षक के रूप में शामिल हो गया है। तो पूछा जा रहा है कौन देश जिबूती आचार संहिता या जेद्दा संशोधन में पर्यवेक्षक के रूप में शामिल नहीं है? इनमें से कौन सा देश है जो जेद्दा संशोधन या जिबूती आचार संहिता में पर्यवेक्षक के रूप में शामिल नहीं है, वो आपको बताना है। चलें बताएं, चलें बताएं इनमें से कौन सा शामिल नहीं है। 10 सेकेंड का आपके पास समय है। इसका जो उद्देश्य है तब तक मैं आपको बता देता हूं। जैसे बात हो रही जिबूती आचार संहिता या जेद्दा संशोधन, इसका जो उद्देश्य था वो था कि हिंद महासागर का जो क्षेत्र है, जो समुद्री क्षेत्र है इन देशों से लगता है, उसकी सुरक्षा व्यवस्था सुनिश्चित की जाए, जो व्यापारिक जहाज़ें हैं उनकी सुरक्षा सुनिश्चित की जाए। और ये जो संगठन है ये लाल सागर, अदन की खाड़ी और अफ्रीका के पूर्वी तटों पर कार्य करता है। इन क्षेत्रों में चाहे लाल सागर की बात हो, चाहे अदन की खाड़ी की बात हो या अफ्रीका के पूर्वी तटों की बात हो, वहाँ पर ये व्यापारिक जहाज़ों की सुरक्षा को सुनिश्चित करता है। क्योंकि आप जानते हैं सोमालिया एक देश पड़ता है अफ्रीका के पूर्वी तट, जो बदनाम है किसके लिए? समुद्री लुटेरों के लिए। तो जहाज़ों की सुरक्षा उपलब्ध कराना इसका लक्ष्य है। तो बताएं इनमें से कौन सा देश है जो शामिल नहीं है पर्यवेक्षक के रूप में? तो उसका उत्तर है फ्रांस। इसमें पर्यवेक्षक के रूप में जो देश शामिल है उसमें जापान आता है, अमेरिका आता है, नॉर्वे आता है, भारत को इसमें जगह मिली है और भारत के साथ साथ इसमें ब्रिटेन भी शामिल है। तो कौन कौन से हो गए? भारत, जापान, अमेरिका, ब्रिटेन और नॉर्वे को पर्यवेक्षक का दर्जा मिला हुआ है। ठीक है, तो भारत अभी हाल ही में जुड़ा है तो ये इसलिए ये हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। चलें इसको बताएं। सितंबर 2020 को इब्सा विदेश मंत्रियों की वर्चुअल बैठक 2020 में किस देश के विदेश मंत्री की अध्यक्षता में हुई है? इब्सा एक संगठन है, इसके बारे में बात की जा रही है कि इसके विदेश मंत्रियों की वर्चुअल बैठक हुई थी, तो किसकी अध्यक्षता में हुई थी वो आपको बताना है। तो चलें बताएं किसकी अध्यक्षता में हुई थी। और इब्सा के बारे में यदि हम बात करें तो इसका फुल फॉर्म क्या हो जाता है? एक तो हो गया इंडिया दूसरा है ब्राजील, तीसरा है साउथ अफ्रीका। इन तीन देशों का एक संगठन है जिसको इब्सा नाम से बोला जाता है। I for India, B for Brazil, S A for South Africa. तो इन तीनों देशों का संगठन है। तो इन्हीं तीनों में से कोई होगा तो आपको बताना है कि किसके विदेश मंत्रियों की अध्यक्षता में इसका, चलें बताएँ। और एक चीज और आपको जानना है कि इसका जो उद्देश्य है वो शांति, सुरक्षा और जलवायु परिवर्तन, इन तीनों पर कार्य करने का उद्देश्य है। इन तीनों पर ये कार्य करते हैं, शांति, सुरक्षा और जलवायु परिवर्तन पर कार्य करते हैं। तो आपको बताना है कि किसकी अध्यक्षता में हुआ है। चले, भारत, ब्राजील या साउथ अफ्रीका। इसकी जो बैठक हुई है ये भारत के जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर प्रसाद, उनकी अध्यक्षता में संपन्न हुई है। तो ये आपको पता होना चाहिए। और आपको यहाँ से एक जानकारी क्या और मिल गई कि इब्सा क्या है। इब्सा तीन देशों का संगठन है, वह भी आपको पता चल गया। चलें इसको बताएँ। हाल ही में भारत अमेरिका रक्षा प्रौद्योगिकी और व्यापार पहल समूह की दसवीं बैठक कब संपन्न हुई? कब संपन्न हुई? 12 सितंबर, 15 सितंबर, 10 सितंबर या 8 सितंबर? और आपको बता दें कि ये जो बैठक होती है ये रक्षा उत्पादन के विकास की संयुक्त परियोजनाओं पर ध्यान देने के लिए होती है, रक्षा संबंधी तकनीकों के हस्तांतरण के लिए होती है। वर्ष में दो बार इसका आयोजन किया जाता है, एक बार इसका आयोजन भारत में होता है और एक बार इसका आयोजन अमेरिका में होता है। ठीक है, वर्ष में दो बार इसका आयोजन किया जाता है, एक बार भारत में, एक बार अमेरिका में किया जाता है। तो आपको बताना है कि कब इसकी बैठक संपन्न हुई है। चलें 10 सेकंड का समय लीजिए और जवाब दीजिए। चलें, जवाब इसका है 15 सितंबर 2020 को। ठीक है, तो इस समय कोविड काल में बहुत सारी बैठकें हुई हैं, लेकिन सारी बैठकें वर्चुअल माध्यम से हुई है, तो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 18 सितंबर 2020 से संयुक्त अरब अमीरात में शुरू हो रहे इंडियन प्रीमियर लीग के दौरान सट्टेबाजी से जुड़ी अनियमितताओं का पता लगाने के लिए बीसीसीआई किसकी सेवाएँ ले रहा है? जो सट्टेबाजी होती है आईपीएल में, उसको रोकने के लिए जो बीसीसीआई हमारी संस्था है, वो क्रिकेट बॉडी जो हमारी है, वो किससे संबंधित सहायता ले रही है? Sport radar, Mossad, ESPN radar या डीआईए? किससे समझौता किया है उन्होंने जिससे सट्टेबाजी को रोका जा सके और निष्पक्ष रूप से गेम को आगे बढ़ाया जा सके, गेम को किया जा सके? तो बताएँ इनमें से किसके द्वारा किया गया है। चलें जवाब दीजिएगा।
किस कंपनी द्वारा इस ये समझौता किया है भारत सरकार ने, बीसीसीआई ने? इसका सही उत्तर है स्पोर्ट रडार। स्पोर्ट रडार नामक एक कंपनी है जिससे भारत सरकार ने समझौता किया है। भारत सरकार ने बीसीसीआई जो हमारे क्रिकेट बॉडी है, इसने समझौता किया है स्पोर्ट रडार से, ठीक है, जिससे कि इस तरह की जो गतिविधियाँ होती हैं, गैम्बलिंग जो गतिविधियाँ होती हैं आईपीएल में, उसको रोक लगाया जा सके, उसको प्रतिबंधित किया जा सके, ठीक है। अब बात हो रही है यूएई की, क्योंकि इसका आयोजन यूएई में हो रहा है। तो यूएई की राजधानी आप जानते हैं अबू धाबी है। यहाँ की मुद्रा है दिरहम। इतनी बेसिक जानकारी है जो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न, सितंबर 2020 को फॉर्च्यून पत्रिका, बहुत ही प्रतिष्ठित पत्रिका है, और इसके द्वारा कुछ युवा लोगों की वार्षिक सूची जारी की गई, जिसमें अंडर 40 जारी की गई है। इससे संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। मतलब जो पत्रिका है फॉर्च्यून पत्रिका, इसके द्वारा टॉप 40 लोगों की एक सूची जारी की गई है जिनका युवाओं पर प्रभाव पड़ता है, जिन्होंने सर्वाधिक युवाओं को प्रभावित किया है। तो उसके संदर्भ में आपको विचार करना है। बोला जा रहा है कि इस सूची में टेक्नोलॉजी की श्रेणी में ईसा और आकाश अंबानी का नाम शामिल है। दूसरा कहा जा रहा है कि टेक्नोलॉजी की श्रेणी में बायजूज के सह संस्थापक बायजूज रविंद्रन भी शामिल हैं। तीसरा कहा रहा है कि हेल्थ केयर कैटेगरी में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के सीईओ अदार पूनावाला शामिल हैं। उपयुक्त में से कौन से सही है? कहने का मतलब ये जो पत्रिका है इसने वैश्विक स्तर पर शीर्ष 40 लोगों का एक नाम जारी किया है, एक सूची जारी किया जिन्होंने वैश्विक स्तर पर सबसे ज़्यादा युवाओं को अपने अपने क्षेत्रों में प्रभावित किया है। तो इनमें से कौन से किस क्षेत्र में प्रभावित किए हैं वो आपको बताना है। चलें बताएं, विकल्पों को ध्यान दीजिएगा। और इसमें जो श्रेणी थी उसमें वित्त की श्रेणी थी, टेक्नोलॉजी श्रेणी थी, हेल्थ केयर श्रेणी थी, गवर्नमेंट की श्रेणी थी, पार्लियामेंट्री की श्रेणी थी, मीडिया की श्रेणी थी। प्रत्येक श्रेणी में इसमें नाम दिया गया है, तो आपको बताना है कि इनमें से कौन से हैं। चलें चलें बताएं। सबसे पहले आपको बता दें, भारत की तरफ से टेक्नोलॉजी की श्रेणी में ईसा और आकाश अंबानी का नाम शामिल है और बायजूज का भी नाम इसी में शामिल है। तो टेक्नोलॉजी की श्रेणी में भारत के तीन शीर्ष एक प्रकार से आप कह लीजिए व्यक्तियों को इसमें जगह मिली है, ईसा, आकाश अंबानी, बायजूज आईएएस के जो सह संस्थापक हैं बायजूज रविंद्रन, इनको जगह मिली है। हेल्थ केयर के एक कैटेगरी में जो सीरम इंस्टीट्यूट आपका है पुणे में है, Serum Institute of India Pune में है, जिसने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से समझौता किया था वैक्सीन को लेके, चैडॉक्स वन को लेके, तो उसको भी इसमें स्वास्थ्य कैटेगरी की श्रेणी में जगह मिली है, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और ये सीरम इंस्टीट्यूट को हेल्थ केयर के सेक्टर में मिला है, हेल्थ केयर लिखा भी हुआ है। तो ये तीनों नाम आपको पता होना चाहिए कि दो को टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में मिला है, एक को हेल्थ केयर के क्षेत्र में मिला है। तो इतनी जानकारी यदि आपको है तो आप निश्चित रूप से प्रश्न का जवाब दे सकते हैं। तो इसका सही विकल्प उपयुक्त सभी होगा, ठीक है। तो डी विकल्प इसका सही उत्तर है। तो आज की जो चर्चा थी वो यहीं पे समाप्त होती है। और अभी तक आपने सितंबर माह के 20 प्रश्नों को दे, सॉरी 30 प्रश्नों को देखा है और अभी टोटल 8 वीडियो आपको देखने को मिलेंगी सितंबर माह के करंट अफेयर से संबंधित, जिनमें आपके लगभग 120 से 130 प्रश्न आपके कवर हो जाएंगे। और जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, डेटा वाले जो प्रश्न हैं, उन्हीं को मैं यहाँ पे करा रहा हूँ, ठीक है। तो यहीं पे अपनी चर्चा को विराम देते हैं। धन्यवाद।